Hello friends, welcome to our new video of Vodafone Idea. तो फ्रेंड्स, Vodafone Idea के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट फ्रेंड्स आप लोगों के लिए, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो और अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिसके लिए एक सेकंड लगेगा आपको, लेकिन आपको सारे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट जो है हमारे चैनल के थ्रू टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। Vodafone Idea हो या दूसरे ऐसे शेयर्स जिनके बारे में जो है आपको इन्फॉर्मेशन जानना ज़रूरी है, जो कि अच्छे खासे रिटर्न दे सकते हैं। Vodafone Idea की अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आप मेरे स्क्रीन पे देखिए 4.55 या 5 रुपीज़ के आसपास था ये शेयर जब मैंने बोला था हम बाय कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी उछाल हमें देखने को मिली मिलेगी और हमने 15 रुपीज़ तक 14 रुपीज़ तक के टारगेट सोचे थे, लेकिन हमें टारगेट देखने को मिले थे 16.80, यानी मोर देन 300% का जो है उछाल हमें देखने को मिला था उस टाइम पे। और जब यहाँ पे ये शेयर 16.80 तक गया था, मार्केट में बहुत से ऐसे अपडेट्स आए थे, बहुत से ऐसे वीडियोस भी आपको देखने को मिले थे जो यहाँ से 30-40 तक के टारगेट बताए जा रहे थे। लेकिन मैंने वहाँ पे क्लियरली बोला था फ्रेंड्स कि यहाँ पे आप आपका प्रॉफिट बुक कर सकते हो, हमें फिर से Vodafone Idea जो है निचले स्तरों पे बाय करने का मौका मिलेगा। और आप देख सकते हो लास्ट वन मंथ की अगर हम बात करेंगे तो 8.15 रुपीस का जो है लो इसने बनाया है। लास्ट वन वीक की अगर हम बात करेंगे तो 8.80 का लो है। और भी थोड़ी बहुत गिरावट हमें Vodafone Idea में देखने को मिल सकती है, लेकिन वो गिरावट एक बाइंग चांस लाने वाली है फ्रेंड्स। अगर यहाँ पे शार्प गिरावट आती है नाइन रुपीज़ के बाद तो हमें एक अच्छा खासा बाइंग पोजीशन मिल सकता है। जो भी लॉन्ग टर्म के लिए Vodafone Idea को बाय करना चाहते हैं फ्रेंड्स, मैं उनको हमेशा से बोलता हूँ कि आप फोर रुपीज़ से लेके फाइव टू सिक्स रुपीज़ या सेवन रुपीज़ के बीच में बाय कर सकते हो। लॉन्ग रन में आपको काफ़ी अच्छा मुनाफा मिल सकता है। तो यही स्ट्रेटजीज है फ्रेंड्स मेरे एनालिसिस के बेसिस पे, जो मुझे लगता है आप लोगों को जानना ज़रूरी है। आप भी आपका खुद का एनालिसिस कीजिए और उसके बेसिस पे जो है डिसीजन लीजिए। जल्दी से इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करता हूँ जो मैं शेयर करना चाह रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हो रिसेंटली हमने एक न्यूज़ देखा था जहाँ पे Vodafone Idea का फाइव जी स्पेक्ट्रम का जो बिडिंग प्रोसेस है उसमें थोड़ा सा डाइसी अपडेट्स हमें देखने को मिला था, लेकिन Vodafone Idea के सीईओ बहुत ही ज़्यादा फर्म है और वो स्टेटमेंट भी दे चुके हैं कि if Airtel can fight back why can't Vodafone Idea. तो यहाँ पे काफ़ी पॉजिटिव और काफ़ी एस्पिरेटिव जो है यहाँ पे Vodafone Idea के सीईओ ने स्टेटमेंट दिया है। ये इटसेल्फ कुछ पॉजिटिविटी लाता है फ्रेंड्स, क्योंकि एयरटेल के भी ऐसी ही हालत थी जिस टाइम पे जियो ने जो है काफ़ी ज़्यादा मार्केट जो है एक्वायर किया था। तो Vodafone Idea भी फाइट बैक कर सकता है ऐसा उन्होंने बोला है, और फाइव जी स्पेक्ट्रम के लिए वो प्रिपेयर भी कर रहे हैं। यहाँ पे Vodafone Idea का दूसरा इंपॉर्टेंट अपडेट देखिए, Vodafone Idea to soon get rupees twenty thousand crore in fresh funds funding से सीईओ।
तो यहाँ पे Vodafone Idea प्लान कर रहा है 20,000 crore including 10,000 crore in equity and remaining in fresh loans from the bank. तो यहाँ पे इस तरीके से जो है इक्विटी और बैंक लोन्स के रूप में जो है 20,000 करोड़ रुपीस जो है Vodafone Idea फंड रेस करने वाला है। ये यहाँ पे उनके सीईओ ने जो है काफ़ी क्लियरिटी से जो है बताया है। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स ये फंड, तो डेफिनेटली ये फंड जो है Vodafone Idea को जो है एम्पावर करने के लिए ही लिया जाएगा, क्योंकि Vodafone Idea को अभी आने वाले कुछ सालों तक स्पेक्ट्रम फीस जो बाकी ड्यूज चार्जेस भी उनके पेंडिंग थे वो देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रिसेंटली उन्होंने अनाउंस किया था कि वो इक्विटी के तौर पे जो है गवर्नमेंट को कुछ शेयर्स जो है अलॉट करेंगे, जिसके चलते उनको जो ड्यूज़ वगैरह पेंडिंग थे काफ़ी बड़ी मात्रा में Vodafone Idea के ऊपर वो देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यही इंपॉर्टेंट अपडेट्स है फ्रेंड्स, और इसी वजह से मुझे लगता है कि एक अच्छा शार्प फॉल आएगा और उसके बाद वो बाइंग चांस देगा। अगर हम उस पोजीशन पे इस पर्टिकुलर शेयर को बाय करते हैं तो काफ़ी अच्छा मुनाफा हम लॉन्ग रन में और शॉर्ट टर्म में दोनों टाइम में जो है कमा सकते हैं। तो यही इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी friends. Thank you for watching this video and please don't forget to subscribe our channel and hit the bell icon. Thank you.